Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए दो बड़े नाम MARUTI SUZUKI और KOTAK MAHINDRA BANK, दोनों के आज रिजल्ट आए। MARUTI SUZUKI ने जहां पे 1812 करोड़ के DIVIDEND का अनाउंसमेंट किया, तो कोटक महिंद्रा ने 1905 करोड़ का PROFIT का दिखाया। जरा देखते हैं MARUTI SUZUKI का कितना PROFIT रहा, इतना बड़ा DIVIDEND तो इन्होंने दिया है, क्या कुछ डिटेल अपडेट्स इसमें है, इन सारी बातों पे फोकस करते हैं इस छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। साथ में technical analysis सीखने के लिए आप membership ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। सीधे लेके चलते हैं आपको रिजल्ट्स की तरफ, जरा ध्यान देखें। अब ये मारुति का रिजल्ट आया तो सही, आज आज मार्केट के लास्ट टाइम पे आया, आ गया था रिजल्ट। और जब रिजल्ट आया सबसे पहले DIVIDEND के ऊपर फोकस करते हैं कि DIVIDEND कितना दिया गया। जरा देखिए ध्यान से, ये DIVIDEND टोटल फाइनल DIVIDEND जो है साठ रुपए पर शेयर का है, साठ रुपए पर शेयर का। मई तेरह आज की डेट है, आज ये अनाउंस हुआ साठ रुपए पर शेयर का DIVIDEND। अब आप कहोगे यार 1812 करोड़ कह रहे थे आप, तो टोटल अगर आप देखो तो eighteen thousand twelve, eighteen thousand one twenty five इतने मिलियंस में, रुपीज में अगर कन्वर्ट करोगे तो 1812 करोड़, 1812 करोड़ इतना ये DIVIDEND है साठ रुपए पर शेयर का। अब आप कहोगे यार साठ रुपए पर शेयर का, अगर पिछले साल का देखा जाए तो अस्सी रुपए पर शेयर था, उसके कंपैरिजन में कम ही है। ये चीज को ध्यान रखें, उसके कंपैरिजन में कम ही है। अब ये जो DIVIDEND आपको मिलता है तो ये DIVIDEND अप्रूव होता है पहले, तब जाके आपको मिलता है, ऐसे नहीं मिलता है। अब बात करते हैं रिजल्ट की। रिजल्ट हम बात करते हैं कंसोलिडेटेड इनकम की, किस तरीके से मारुति का रिजल्ट रहा, फिर बात करेंगे डिटेल में KOTAK MAHINDRA BANK की भी, इसकी आगे और डिटेल जानेंगे, पहले रिजल्ट जानते देखिए। टोटल इनकम अगर मैं देखूं MARUTI SUZUKI की, क्योंकि सेल्स तो हुई नहीं है इस क्वार्टर में, मार्च जनवरी फरवरी में थोड़ा बहुत हुई थी, मार्च में बहुत कम हुई थी। अब देखिए अप्रैल मई में तो है नहीं, यानी कि अगला क्वार्टर तो जीरो जीरो लगा लीजिए, जीरो जीरो नहीं कहूंगा मैं, जीरो माइनस कहूंगा, ठीक है। तो ये नंबर जो है ये सारे मिलियंस में है, तो इनको करोड़ में अगर मैं कन्वर्ट करूँ तो, तो 1908, यानी कि 1908, ये देखिए कितना है टोटल, क्योंकि ये मिलियन में कन्वर्ट करूंगा तो हो गया उन्नीस हजार सत्तासी, अ, अ, सत्तासी, इतना 19,087 ये टोटल इनकम इस क्वार्टर में हुई, जो कि पिछले साल कितनी थी, ऑलमोस्ट बाईस हजार तीन सौ चालीस करोड़। तो आप देख सकते हो यहाँ पे, क्योंकि एक पॉइंट हटा दिया यहाँ पे मिलियंस में, तो किस तरीके से टोटल इनकम गिरी है मारुति की ओवरऑल। अगर दिसंबर क्वार्टर के कंपैरिजन करो तो वहां के कंपैरिजन में भी ये गिरी है टोटल इनकम।
चलिए, ये तो टोटल इनकम गिरी है तो प्रॉफिट पे गाज कितनी पड़ी है, क्योंकि मार्च मार्च में ही डाउन था, ऑल्दो सेल्स तो फरवरी से ही डाउन होने लग गई थी। प्रॉफिट फॉर द पीरियड अगर देखा जाए तो 1322 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया है मारुति ने, 1322, 1322, ये देखिए 1322 करोड़ का प्रॉफिट, जो कि पिछले साल था 1830, 1830 करोड़। कितना गिरा? अच्छा खासा। अब तो ये तो इतना तब गिर गया जबकि दो महीने काम हुआ है। जरा सोचिए, अप्रैल मई में काम हुआ ही नहीं तो जून तक कितना काम होगा, कितनी सेल होगी, कितना प्रॉफिट होगा, मतलब अगला क्वार्टर तो गया ही गया। ये सोचिए, मैं तो आपको बस यही इंडिकेशन दे रहा हूँ। इन रिजल्ट्स पे आप ये मत सोचिए कि अभी क्या हो रहा है, आगे आने वाले क्वार्टर में क्या होगा इसको जरा सोचिए। अगले दो क्वार्टर काफी इंपॉर्टेंट है। और अगर दिसंबर क्वार्टर की बात की जाए तो कितना था, 1587 करोड़, 1830 से 1587, उसके बाद 1322 गिरते जा रहा है भाई। ये प्रॉफिटेबिलिटी है मारुति की। अगर मैं और डिटेल में अगर यहाँ पे देखूं तो ओवरऑल अर्निंग पर शेयर पे आप सीधा सीधा असर देख सकते हो, 60 रुपीज का अर्निंग पर शेयर 43 पे आ गया, गिरावट है ही है। और मारुति के, के शेयर को अगर आप देखोगे तो आपको अरे वाह, ये तो डेट फ्री शेयर है, कैश रिच कंपनी है, है डेफिनेटली, कोई कमी थोड़ा ना है इसमें। चार्ट को बाद में देखेंगे, पहले अगले रिजल्ट को देखते हैं जो हमारे पास है कोटक महिंद्रा का बैंक का, उसको देखते हैं, फिर दोनों के चार्ट्स को साथ में देखेंगे। ये देखिए, इसका रिजल्ट आज 12 बजे ही आ गया था और 12 बजे जब रिजल्ट आया, देखिए फोकस करते हैं इसके रिजल्ट पे, कंसोलिडेटेड रिजल्ट के ऊपर हमारा फोकस यहाँ पर रहेगा। और जो आप देख पा रहे हो यहाँ पे, अब रिजल्ट को जरा ध्यान से देखें, बैंक का रिजल्ट देखिए। अगर बात करते हैं इंटरेस्ट कितना कमाया, इंटरेस्ट पिछले साल के कंपैरिजन में, क्योंकि ये नंबर सीधे करोड़ में है, तो 7,951 करोड़ से इस बार का इंटरेस्ट बढ़ गया, 8,434 करोड़ हो गया, तो बढ़ा ही है, इजाफा इनकम में। टोटल इनकम देखिए क्या टोटल इनकम में भी इजाफा है, लेकिन टोटल इनकम में यहाँ पे कमी देखने को मिल रही है। आप देख सकते हो क्लियर कट 13,823 करोड़ से टोटल इनकम गिर के कितनी होगी, 12,084 करोड़। भाई सीधे सीधे असर बैंकों पे, तो कोई भी बिजनेस ठप हो बैंकों पे तो असर पड़ना ही है, पैसा कहाँ से जमा होगा भाई। अब देखिए, ये तो आपने देखा, लेकिन प्रॉफिट कितना हुआ, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जिसकी हम बात करते हैं, क्योंकि यहाँ पे बैंकों ने अपने प्रोविजंस भी निकाल रखे हैं रिस्क के चक्कर में। तो यहाँ पे अगर मैं ओवरऑल प्रॉफिट की बात करूँ तो जो अभी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इन्होंने दिखाया है, ये रिपोर्ट बीएसई की रिपोर्ट है, मैं किसी न्यूज़ वेबसाइट से रिपोर्ट पढ़ के नहीं बता रहा हूँ, बीएसई इंडिया की वेबसाइट से डाउनलोड करके आपको रिपोर्ट दिखा रहा हूँ। देखिए नाइनटीन जीरो फाइव, उन्नीस हज़ार प-, उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस हज़ार नहीं, उन्नीस सौ पाँच करोड़, नाइनटीन हंड्रेड फाइव करोड़ का प्रॉफिट इस क्वार्टर में दिखा है, जो कि पिछले साल से कम है। पिछले साल यही 2038 करोड़ का प्रॉफिट था। अब अगले क्वार्टर में क्या असर होगा वो तो आपको पता ही है, दिख ही रहा है कि क्या-क्या हो सकता है। अर्निंग पर शेयर 10.51 से गिर के 9.71 तक आ गया। अब बात आती है बैंकिंग शेयर और एनपीए ना देखें, ये तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि मैं आपको हमेशा कहता हूं कि बैंक के शेयर का एनपीए जरूर देखा कीजिए भाई। एनपीए के लिए इसलिए मैं आपको स्पेशली ओपन करके रखता हूँ, ग्रॉस एनपीए, नेट एनपीए दोनों को बताते हैं। देखिए अब देखिए ये भाई साहब ने तो इनका तो नेट एनपीए पिछले साल के कंपैरिजन में अभी से बढ़ गया ग्रॉस एनपीए, और नेट एनपीए थोड़ा सा कमी है, लेकिन ग्रॉस एनपीए 2.14 से बढ़ के 2.25 हो चुका है। नेट एनपीए उसी के तहत पे 0.75 से यह 0.71 हुआ है। तो ये आपने देख लिया एनपीए, भाई अभी से एनपीए हालात ऐसे हैं तो अगले में क्या होगा, अगले में तो और भी चांसेस है एनपीए बढ़ने के। तो ये हमने बात करी किसकी, कोटक महिंद्रा बैंक की। और कोटक महिंद्रा बैंक बड़ा बैंक है, आपको भी पता है। मार्केट कैपिटलाइजेशन अगर देखा जाए तो टॉप के थ्री बैंकों में आता है, देख लीजिए टॉप के थ्री में सेकंड नंबर पे आता है। बल्कि देखिए HDFC bank, Kotak Mahindra bank, फिर आता आपका आईसीआईसीआई बैंक, फिर आता है एक्सिस बैंक, बंधन बैंक। ये सीरीज है प्राइवेट बैंक्स की। अब चलते हैं टेक्निकल पे, समझने की कोशिश करते हैं टेक्निकली स्टॉक को। अब देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे एक एक करके हम स्टॉक्स को पिक करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे ये मारुति का शेयर है। मारुति के शेयर का पेन आज से नहीं बल्कि आपने देखा होगा ऑटो सेक्टर में पेन 2018 की स्टार्टिंग से ही आ गया था। गिरावट आई, थोड़ा सा पॉजिटिविटी देखने को मिली जुलाई 2018 में, उसके बाद और गिरावट आई। अब देखिए कोई भी शेयर एकदम नहीं गिरता है, वो भाई पहले पूरी प्लानिंग देखिए चल रही है और गिरा किस तरीके से इसने देखिए ये ऑलमोस्ट इक्वल टॉप में कहूँगा या बल्कि लोअर हाई में कहूँगा, ये लो टूटने के बाद गिरावट आई, उसके बाद शेयर रिकवर हुआ ही नहीं। देख लीजिए आप ये ये लोअर लोज बनते गए हैं और पी वीकनेस आपको देखने को मिली, और इस बार ये लो भी टूटा तो और नीचे गया। और मुझे लगता है कि आने वाले टाइम पे अगर ये लो भी टूटता है तो फिर आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल बत्तीस सौ का तो हम भी एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि बत्तीस सौ तो टच करने वाला है, लेकिन अगर और पेन दिखा तो और भी नीचे आ सकता है। देखिए नीचे कितना भी आ सकता है, किसी की कोई पता नहीं। और अभी के टाइम पे जीरो रिवेन्यू प्रॉफिट तो है ही नहीं बल्कि लॉस, ये आप अगले क्वार्टर्स के लिए लिख के रख लीजिए भाई, क्योंकि आपको पता है भाई सेल तो हो ही नहीं रहे तो कहाँ से बढ़ेगा शेयर। ये तो वीक मंथली चार्ट था, वीकली पे समझने की कोशिश करते हैं। आप देखिए किस तरीके से हमको बार बार आपको यही कह रहे थे कि भाई ये इंपल्स बन रही है, करेक्शन का इंतजार कीजिए, फिर करेक्टिव बन के दोबारा इंपल्स स्टार्ट होगी, इंपल्स बना करेक्टिव बना। आप देख सकते हो कि कितना बड़ा ये जंप, ये डाउन साइड था, धीरे धीरे करके एक चैनल में था, फिर एक करेक्टिव आया, डाउन गया, फिर से देखिए करेक्टिव बन रहा है, अब इंपल्स लेग स्टार्ट हो चुकी है। अगर ये लेवल टूटा अड़तीस सौ का तो आपको बत्तीस सौ का लेवल रेडी है आपके लिए, अगर ये भी टूटा फिर तो और भी पेन आपके लिए रेडी है। फिलहाल सिचुएशन जो है इंप्रूव होती हुई नजर नहीं आ रही है, ऑल्दो स्टॉक पाँच हज़ार के लेवल पे स्टैंड कर रहा है, लेकिन इंप्रूव होती हुई सिचुएशन नजर नहीं आ रही। अगर इंप्रूवमेंट चाहिए तो मुझे लगता है कि भाई तेजी तेजी के बाद जैसे ये करेक्शन आया तो और तेजी जाके पचपन सौ के लेवल को पार करे और तेजी मिले और धीरे धीरे, क्योंकि ये दस हज़ार के लेवल से आपको पाँच हज़ार के लेवल पर आपको मिल रहा है, आपको सस्ता लग रहा होगा, लेकिन याद रखना एक बात को, छः छः सौ रुपये का टाटा मोटर्स जो है वो आपको कितना सस्ता मिलने लग गया था, उसको सोचना बार बार। और आज की डेट में वो किस रेंज में ट्रेड कर रहा है, अस्सी नब्बे के रेंज में, तो ये ज़रूर सोचना कभी भी अगर किसी भी स्टॉक को आप अच्छा कहते हो, लेकिन टाइम सबके ऊपर है, अब चलते हैं Kotak Mahindra Bank को भी कोशिश करते हैं समझने की कि वहाँ पे क्या चल रहा है, क्योंकि उसका भी रिजल्ट आया है, नतीजे वहाँ पे भी आए हैं। तो ये देखिए वीकली से स्टार्ट करते हैं किस तरीके से सत्रह सौ रुपये से गिर के नौ सौ रुपये तक आया। थोड़ा तेजी जरूर देखने को मिलती, लेकिन तेजी देखते ही यहाँ पे बड़े सेलर एक्टिव हैं और वो बड़े सेलर बहुत माल बेच रहे हैं। वो जैसे जैसे शेयर तेरह सौ, चौदह सौ, ग्यारह सौ, बारह सौ पे जा रहा है, माल बेच के निकल जा रहे हैं। तो ये भाई आपको देखना पड़ेगा। फिलहाल कोई मजबूती की किरण देखने को मिल नहीं रही है। शेयर अभी आप कहोगे यार हजार रुपये से बारह सौ आ गया और आप कह रहे हो कोई मजबूती की किरण बिल्कुल नहीं है भाई, कोई ट्रेंड रिवर्सल नहीं है, कोई पॉजिटिविटी नहीं है, खास करके बैंकिंग और फाइनेंस के शेयर में। और आज के अनाउंसमेंट में थोड़ा पॉजिटिविटी जरूर देखने को मिल रही है, लेकिन यूएस मार्केट में वो भी सारा फीका दिखा रहा है ना, एचडीएफसी बैंक बढ़ रहा है ना आईसीआईसीआई बैंक बढ़ रहा है, सारा फीका दिख रहा है क्योंकि ग्लोबल मार्केट भी डाउन पड़ी है। चलिए वाइंड अप करता हूँ यहाँ पर वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आएगा। दो मारुति शेयर थे जिनका रिजल्ट आया था, मैंने एक साथ कंसोलिडेट करके आपको समझाने की कोशिश करी। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर करें, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.